तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग Urdu Grammar के यानी कि urdu qawaid के मस्ट vvi objective question को कंप्लीट करने वाले हैं। आप यूं कह सकते हैं कि Urdu grammar के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का ये महा मैराथन वीडियो है, जिसमें हम लोग संपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन urdu qawaid यानी कि Urdu grammar का कंप्लीट करने वाले हैं। टॉप 200 क्वेश्चन है, मतलब कि टोटल जो VVI very very important objective question है ना, वो 200 मैं तैयार की हूँ, ये ध्यान में रखते हुए कि जो जो मतलब जिस जिस तरह के क्वेश्चन आप लोग के प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं उस चीज़ को ध्यान में रखते हुए, और कौन-कौन से क्वेश्चन आप लोग के इस बार जो अभी एग्जाम होने वाला है उर्दू का उसमें किस किस तरह से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना है, इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए ये टॉप 200 मस्ट vvi Urdu grammar का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन तैयार किया गया है, जो टेंथ क्लास वालों के लिए भी इंपॉर्टेंट है और ट्वेल्थ क्लास वालों के लिए भी इंपॉर्टेंट है। और इवन अगर आप किसी कॉम्पिटिटिव या फिर एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो भी ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि Urdu grammar से क्वेश्चन तो हर एग्जाम में पूछा जाता है, लेकिन स्पेशली ख़ास तौर से ये टेंथ और ट्वेल्थ दोनों क्लास के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है। मैं तो कहूँगी जिस दिन आप लोग का उर्दू का एग्ज़ाम है उससे एक दिन पहले रात को ये वाला वीडियो ज़रूर देख कर जाइएगा। और एक Urdu grammar का वन शॉट वीडियो है वो ज़रूर देख कर जाइएगा, जिसमें मैं टोटल Urdu grammar मात्र एक ही वीडियो में कंप्लीट करा चुकी हूँ। आप लोग अगर एग्ज़ाम के पहले वो देख कर जाते हैं तो समझिए कि Urdu grammar का एक भी क्वेश्चन छोड़ेंगे नहीं आप लोग। और प्लस ये वाला वीडियो जिसमें पूरा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, जिस तरह Urdu grammar का वो वन शॉट वीडियो है उसी तरह ये जो वीडियो है ना, ये Urdu grammar के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का वन शॉट वीडियो है। उस वीडियो में जितना भी टॉपिक पढ़ाई हूँ ना, वो हर एक टॉपिक से आज के इस वीडियो में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट हो जाने वाला है। यानी कि जितना भी Urdu grammar का टॉपिक है ना, हर एक टॉपिक से आज के इस वीडियो में हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे, ताकि ज़बरदस्त आप लोगों का रिवीजन हो जाए। ठीक है ना? आर यू रेडी? क्या आप सभी लोग एक्साइटेड हैं, रेडी है? तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और हाँ, एक और ज़रूरी बात मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ, आप लोगों के लिए एक गुड न्यूज़ है। गुड न्यूज़ क्या है? गुड न्यूज़ ये है कि आज के इस वीडियो में जितना भी हम लोग Urdu grammar का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट करने वाले हैं ना, टॉप 200 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, टॉप 200 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हम लोग आज के इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे, तो इन टॉप 200 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आप लोग को फ्री में पीडीएफ दे दिया जाएगा। मज़ा आ गया ना सुनकर ये गुड न्यूज़। कहाँ मिलेगा, किस तरह से मिलेगा, ये भी बता देती हूँ। देखिए, ये टॉप 200 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो कि Urdu grammar का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, इसका पीडीएफ आप लोग को टेलीग्राम चैनल पर अपलोड कर दिया जाएगा। टेलीग्राम से अगर आप लोग जुड़े हुए हैं तो कोई दिक्कत ही नहीं है, आप लोग आराम से पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा। अगर आप लोग टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो Gyapan academy official Telegram channel का नाम है, जुड़ जाइए। अगर ढूंढने में दिक्कत हो रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है, टेलीग्राम चैनल का लिंक जो है ना इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है, आप लोग लिंक पर क्लिक करके आसानी से टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं और वहाँ पर आराम से आप लोग फ्री में पीडीएफ ले सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम लोग जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करेंगे ना, इसका फ्री पीडीएफ टेलीग्राम पर डाल दिया जाएगा, आप लोग जुड़कर ले लीजिएगा। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्टिंग में ही आप लोग वीडियो को लाइक शेयर जितना ज़्यादा हो सके करें, लाइक तो बस एक ही बार किया जाता है, जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें, लाइक बस एक बार करें, लाइक करके ये बताएं कि हाँ आप लोगों को समझ में आ गया है। जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आप लोगों को कराऊंगी, जो भी समझाऊंगी, अगर समझ में आता है तो लाइक करके बताएं कि हाँ हमें समझ में आ गया है। अगर आप लोग लाइक नहीं करते हैं तो मुझे लगेगा कि आप लोगों को समझ में नहीं आया है, तो इसी वजह से आप लोग लाइक करें और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दें अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो या फिर लाइव क्लास हो, नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। So now without any delay let's go to start. तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं लिखा हुआ है संपूर्ण Urdu Grammar, यानी कि संपूर्ण टोटल Urdu Grammar का जितना भी टॉपिक है ना, हर एक टॉपिक से यहाँ पर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखने को मिलेगा। और जिस टॉपिक से ज़्यादातर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखने को मिलेंगे तो समझिएगा कि वो टॉपिक आप लोग के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, urdu qawaid का सारा must VVI objective question complete कर लेते हैं, क्योंकि यही समय है उर्दू में हंड्रेड मार्क्स लाने का। आप लोगों को टारगेट लेकर चलना है हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड, यानी कि हंड्रेड में हंड्रेड टारगेट लेकर चलना है कि हम हंड्रेड में हंड्रेड लाएंगे ही लाएंगे, तभी तो एटलीस्ट कम से कम नाइन्टी नाइन तो आएगा या फिर नाइन्टी एट, क्योंकि प्रीवियस ईयर सेशन के जितने भी स्टूडेंट हैं उनका हाईली मार्क्स नाइन्टी एट तक था, यानी कि पिछले साल के जितने भी स्टूडेंट हैं उन्होंने उर्दू में नाइन्टी एट तक ला दिया था। अगर आप लोगों को विश्वास नहीं हो रहा है तो आप लोग जाकर हमारे इसी चैनल के कम्युनिटी पोस्ट में देख सकते हैं, सभी स्टूडेंट का कमेंट भरा पड़ा है। मतलब मैं यहाँ पर हाईली मार्क्स बोल रही हूँ, उर्दू में नाइन्टी एट तक उन्होंने लाया था। तो आप लोगों की भी जिम्मेदारी बनती है कि आप लोग एटलीस्ट नाइन्टी फाइव, पंचानवे या फिर पंचानवे प्लस लेकर आएँ, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं ये वीडियो और आज का ये क्लास आप लोगों के एग्ज़ाम के लिए एग्ज़ाम डोज है, ठीक है। इस एक डोज को लेकर जाइएगा, यानी कि इस पूरे वीडियो को देखकर जाइएगा, सारा ऑब्जेक्टिव कंप्लीट करके जाइएगा, और मैं पूरे विश्वास के साथ कह रही हूँ कि एक भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन छूटेगा नहीं। तो देखिए, सबसे पहला सवाल मैं आप लोगों को स्क्रीन पर रख रही हूँ, Gyapan academy लिखा हुआ है और Urdu grammar must VVI objective, must VVI यानी कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। सबसे पहला सवाल ऑन the screen है, देख सकते हैं आप लोग। सबसे पहला सवाल है कि यह पुराना मकान है, इस जुमले में मौसूफ़ कौन है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत ही इंपॉर्टेंट। या तो सिफत पूछेगा तो नहीं तो मौसूफ़ पूछेगा। आप लोग को ये टॉपिक मैं पढ़ा चुकी हूँ जब सिफत यानी कि एडजेक्टिव पढ़ा रही थी, थी। यहाँ पर पूछा गया है कि यह पुराना मकान है, इसमें जो इस जुमले में मौसूफ़ कौन है। मौसूफ़ किसको कहते हैं? जिसकी क्वालिटी बताई जाए। देखिए, जिस लफ्ज़ से हमें क्वालिटी यानी कि विशेषता पता चले उस लफ्ज़ को कहते हैं क्या? सिफत यानी कि एडजेक्टिव। जैसे कि पुराना मकान, इस, इस शब्द को देखिए, इस लफ्ज़ को देखिए, पुराना मकान है ना, इसमें पुराना जो है ना ये मकान की क्वालिटी बता रहा है कि मकान कैसा है, पुराना। तो पुराना ये जो लफ्ज़ है ना ये हो जाएगा सिफत, लेकिन किसकी क्वालिटी बताई जा रही है? मकान की। तो मकान हो जाएगा क्या? मौसूफ़। तो इसका सही जवाब क्या होगा? Option number C is the correct answer. यह पुराना मकान है, इस जुमले में मौसूफ़ कौन है? तो मकान है, क्योंकि मकान की क्वालिटी बताई जा रही है कि मकान क्या है, पुराना है। तो जिसकी क्वालिटी बताई जाए उसी को क्या कहते हैं? मौसूफ़। ये हर एक Urdu Grammar के टॉपिक को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ। अगर आप लोगों ने टॉपिक पढ़ रखा है तो उन सभी टॉपिक से ही तो ये क्वेश्चन तैयार किए गए हैं। आप लोग आसानी से हर एक क्वेश्चन का आंसर बता सकते हैं। Urdu Grammar का वन शॉट वीडियो अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो ज़रूर देखिए, लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है। हर एक टॉपिक को एग्जाम से पहले देख कर जाइएगा और Urdu Grammar के सभी टॉपिक को कंप्लीट करके जाइएगा। उस एक वीडियो में मैं आप लोग को टोटल Urdu Grammar कंप्लीट करा चुकी हूँ, ठीक है, तो ज़रूर कंप्लीट करके जाइएगा। देखिए दूसरा सवाल है कि तुम कहाँ जा रहे हो, यह किस तरह का जुमला है। तुम कहाँ जा रहे हो, इसमें सवाल पूछा जा रहा है ना, यानी कि ये एक सवालिया जुमला है। Option number A is the correct answer. अगर जिस जुमले में खबर हो उसको हम लोग कहते हैं खबरिया जुमला, जिस जुमले में हुक्म हो यानी कि ऑर्डर हो उसको कहते हैं हम लोग अमरिया जुमला। ये हर एक चीज़ में, हर एक टॉपिक में आप लोग को पढ़ा रही हूँ और पढ़ा चुकी हूँ ऑलरेडी। क्वेश्चन नंबर थ्री है कि खलवत की ज़िद क्या होगी। खलवत की ज़िद, देखिए थ्री इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। खलवत की ज़िद यानी कि अपोजिट वर्ड, उल्टा अर्थ रखने वाला शब्द बताना है, तो खलवत की ज़िद होता है जलवत। Option number C will be the correct answer. अगला सवाल, सवाल नंबर चार है कि सौगात के मानी क्या है। सौगात का मतलब क्या होता है? सौगात का मतलब होता है तोहफ़ा। ऑप्शन नंबर बी, धीरे से टिक करना है। और मेरे आंसर बताने से पहले आप लोगों को खुद से आंसर सोच लेना है कि हाँ हमारे हिसाब से तो ये होना चाहिए। और जब मैं आंसर बता रही हूँ तो आप लोग मिलाइए कि आप लोग सही गेस किए थे कि नहीं। अगर आप लोगों का सही हो जा रहा है तो अच्छी बात है, लेकिन अगर आप लोगों का आंसर गलत हो जा रहा है तो उसी वक्त उसका सही आंसर याद कर लें। देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव है कि मीर एक गज़लगो शायर है, इसमें लाहका क्या है। मीर एक गज़लगो शायर है, इसमें लाहका बताना है कि लाहका क्या है। आप देखिए लाहका किस में हो सकता है, गज़ल गो में हो सकता है। स्टार्टिंग में पहले गज़ल था, लास्ट में क्या जुड़ गया है, गो। लाहका और सबका क्या है, मैं आप लोग ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ ना, याद रखने का ट्रिक भी बताई थी। ला से लाहका, ला से लास्ट, यानी कि जो लास्ट में जुड़ जाए उसको कहते हैं लाहका। देखिए गज़ल गो में गो ये जो है ना ये लास्ट में जुड़ा है, तो गो को क्या कहेंगे, लाहका कहेंगे। तो option number C is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि जिस्म की जमा क्या होगी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए, ये बहुत बार पूछा गया है। जिस्म की जमा यानी कि प्लूरल वर्ड, बहुवचन बताना है। तो जिस्म का जो जमा होता है ना यानी कि प्लूरल, वो होता है अजसाम। तो सिक्स का ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सी, अजसाम। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि मैं खाता, और यहाँ पर खाली स्थान है, डॉट डॉट है, नामुकम्मल जुमले को मुनासिब लफ्ज़ से पूरा कीजिए। यानी कि यहाँ पर नामुकम्मल छोड़ दिया गया है, यहाँ पर आप लोगों को पूरा करना है। बताइए इस खाली जगह पर क्या रहेगा। ऑप्शन ए में है है, बी में है ये वाला है, और सी में है हूँ, और डी में है इनमें से कोई नहीं। तो मैं खाता है तो होगा नहीं, यानी कि option number A is the wrong answer. ठीक है, मैं खाता है ये भी नहीं होगा, बी भी नहीं होगा, मैं खाता हूँ, जी हाँ, option number C is the correct answer, मैं खाता हूँ। तो यहाँ पर खाली जगह पर क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सी हूँ रहेगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर एट है कि कान में तेल डालकर बैठने का मतलब क्या है। तो कान में तेल डालना ये मुहावरा है, कान कान में तेल डालकर बैठना।
ऑप्शन ए में बेपरवाह होना, बी में है कान में दवा डालना, सी में है नुकसान पहुंचाना और डी में है गुरूर करना। तो कान में तेल डालकर बैठने इस मुहावरा का मतलब होता है, जी हाँ, बेपरवाह होना। Option number A is the correct answer. हर एक क्वेश्चन को आप लोगों को ध्यान से सुनना है, समझना है और सही आंसर याद करते चलना है। हर एक क्वेश्चन पर कमांड करते चलना है, चाहे टेंथ क्लास वाले हो या फिर ट्वेल्थ क्लास वाले हो, एकदम ध्यान से देखिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, तारीफ़ की ज़िद क्या है? तारीफ़ की ज़िद यानी कि अपोजिट वर्ड, आप लोग जानते हैं तारीफ़ की ज़िद क्या होगा, तौहीन। तो नाइन का ऑप्शन नंबर ए, तारीफ़ का तौहीन हो गया। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दस कि वह जा रहा है, कौन सा सेगा है बताइए। सेगा ऑलरेडी मैं आप लोगों को पढ़ाई हूँ, सेगा क्या है, कितने तरह के होते हैं, वो Urdu Grammar के वन शॉट वीडियो में ही पढ़ाई हूँ, हर एक टॉपिक वहीं पर कंप्लीट कराया गया है, ठीक है ना। तो बताइए, अगर आप लोग वीडियो देखे हैं और सारा टॉपिक हमारे द्वारा जो कंप्लीट कराया गया है अगर किए हैं तो आप आसानी से बता सकते हैं। वह जा रहा है, इससे पता क्या चल रहा है, वह एक गायब है, ठीक है, और वह ये सिंगुलर दिख रहा है यानी कि ये एक, एक वचन है, तो एक वचन के लिए कौन सा सेगा यूज़ किया जाता है, वाहिद। तो वाहिद गायब, दस का ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ए, वाहिद गायब। वह जा रहा है क्या है, वाहिद गायब है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पानी फिरना से क्या मुराद है? पानी फिरना का मतलब क्या होता है? पानी फिरना का मतलब आप लोग जानते हैं उम्मीद ख़त्म होना। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि साबका तलाश कीजिए। ऑप्शन ए में है खुर्दमंद, बी में है दानिशमंद, सी में है शफाखाना और डी में है जी शऊर। साबका आप लोग जानते हैं, सौ से साबका सौ से शुरू, ट्रिक तो आप लोग को बताई थी, यानी कि जो शुरू में जुड़ जाए। देखिए यहाँ पर जो इसका सही जवाब होगा ना बारह का, वो होगा ऑप्शन नंबर डी, जी शऊर, क्योंकि पहले शऊर था, स्टार्टिंग में जी जुड़ गया है, जाल से रहेगा जी शऊर, ठीक है। जी स्टार्टिंग में क्या जुड़ गया है, जी जुड़ गया है, इसी वजह से जी शऊर बन गया है, तो इसी में क्या है, साबका है, तो ऑप्शन नंबर डी धीरे से टिक कर दीजिए। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दर्ज ज़ैल में कौन सा लफ्ज़ मुज़क्कर है? It means मुज़क्कर का मतलब क्या, पुलिंग। कौन सा लफ्ज़, कौन सा शब्द पुलिंग है? ऑप्शन ए में है अफवाह, बी में है बाग, सी में है अजान, डी में है बंदूक। बताइए कौन सा लफ्ज़ मुज़क्कर है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तेरह का, जी हाँ, अफवाह तो होगा नहीं क्योंकि अफवाह फैल गई, अफवाह एक क्या है, मुअन्नस लफ्ज़ है, स्त्रीलिंग है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही जवाब, बाग जो है ना ये एक मुज़क्कर लफ्ज़ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आब आब करना मुहावरे का मानी क्या होगा? आब आब करने का मतलब क्या होता है? ऑप्शन ए में है पानी पानी करना, बी में है शर्मिंदा करना, सी में है पानी में डुबो देना, डी में है इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, शर्मिंदा करना। आब आब करना का मतलब क्या होता है, शर्मिंदा करना। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन कि यह बात नामुमकिन है, इस जुमले में साबका क्या है? यह बात नामुमकिन है, इस जुमले में आप लोगों को साबका बताना है। सौ से साबका, सौ से शुरू, यानी कि जो शुरू में जुड़ जाए। नामुमकिन में आप लोगों को साबका दिख रहा है ना, पहले मुमकिन था स्टार्टिंग में, शुरू में क्या जुड़ गया है, ना जुड़ गया है, तो ना को इसी में क्या है, साबका है। और कौन सा साबका है? तो ना साबका है। तो ना देखिए कौन से ऑप्शन में दिख रहा है, तो ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है, तो ऑप्शन नंबर बी को धीरे से टिक कर दीजिए। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है कि ज़ैल में कौन सा जुमला दुरुस्त है। दुरुस्त जुमला यानी कि जो परफेक्ट सेंटेंस है वो आप लोगों को बताना है। ऑप्शन ए में है महमूद जाता है, देखिए ये वाला है, है तो ये तो होगा नहीं क्योंकि इस तरह का जुमला गलत हो जाएगा, ये जुमला दुरुस्त नहीं है। महमूद जाए हैं ये भी नहीं होता है। महमूद ने कहा है और महमूद कहा है, तो बताइए महमूद कहा है ये भी गलत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब, महमूद ने कहा है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगला सवाल। तो इस तरह से जुमला दुरुस्त इस टॉपिक से क्वेश्चन इसी तरीके से आता है जुमला दुरुस्त करने का। सत्रह नंबर क्वेश्चन है कि दर्ज ज़ैल में कौन सा लफ्ज़ मुज़क्कर है। देखिए ज़्यादातर मुज़क्कर मुअन्नस, ठीक है, मुज़क्कर मुअन्नस और एक साबका, ठीक है, और एक लाहका, वाहिद और जमा, ये फेमस टॉपिक है Urdu Grammar के, जिससे क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछा जाता है, चाहे टेंथ हो और या फिर ट्वेल्थ हो या फिर कोई भी एंट्रेंस या फिर कॉम्पिटेटिव एग्जाम क्यों ना हो, ये फेमस टॉपिक है। और ख़ास तौर से टेंथ और ट्वेल्थ एग्जाम में ना इस टॉपिक से ज़्यादा क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, कम से कम तीन चार पाँच क्वेश्चन भी देखने को मिल जाते हैं, तो ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। दर्ज ज़ैल में कौन सा लफ्ज़ मुज़क्कर है यानी कि पुल्लिंग है, ये आप लोगों को बताना है। और इसका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन ए में है रहमत, बी में है सेहत, सी में है जहन्नुम और डी में है जन्नत। तो जी हाँ, option number C is the correct answer, क्या हो जाएगा? जहन्नुम। ठीक है, अगला सवाल अट्ठारह नंबर की दर्ज ज़ैल में मुअन्नस लफ्ज़ कौन है। अब यहाँ पर मुअन्नस पूछा है यानी कि स्त्रीलिंग लफ्ज़ बताना है आप लोगों को। ऑप्शन ए में है कुतुब खाना, बी में है मालिक, सी में है मजमून, डी में है खुशबू। सही जवाब अट्ठारह का ऑप्शन नंबर डी, जी हाँ खुशबू, खुशबू आ रही है, ठीक है, आ रही है यानी कि क्या है, मुअन्नस लफ्ज़ है, option number D. Next question की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है कि इनमें से मुज़क्कर की निशानदही कीजिए। अब फिर से यहाँ पर मुज़क्कर पूछा है यानी कि पुल्लिंग लफ्ज़ पूछा है, बताइए कौन सा है। उन्नीस का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा अखबार, ये क्या है, एक मुज़क्कर लफ्ज़ है। बीस नंबर क्वेश्चन की ज़वाल की ज़िद क्या होगी। जी हाँ, ज़िद यानी कि अज़दाद से भी अपोजिट अपोजिट वर्ड से भी क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में दो तीन देखने को मिल जाते हैं। तो ज़वाल की ज़िद यानी कि अपोजिट वर्ड बताना है। ज़वाल का आप लोग जानते हैं क्या हो जाएगा, उरूज, ऑप्शन नंबर सी। इक्कीस नंबर क्वेश्चन की बाजीगर का क्या मतलब है, ये भी इम्पोर्टेंट सवाल है, दो तीन साल भी ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है। तो बाजीगर का क्या मतलब है, इसी वजह से ये क्वेश्चन भी डाल दी हूँ मैं, हो सकता है कि आप लोगों के एग्जाम में इस बार पूछ दें। तो बाजीगर का मतलब होता है, आप लोग जानते हैं, तमाशा दिखाने वाला, option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, दर्सगाह क्या है।
ऑप्शन ए में है इसमें आला, बी में है इसमें ज़र्फ़, सी में इसमें मुसग्गर और डी में है इसमें मुकब्बर। दर्सगाह ये एक जगह का नाम है ना, तो आप लोग इसको क्या कहेंगे? इसमें ज़र्फ़ कहेंगे, क्योंकि जगह या फिर वक्त के नाम को ही हम लोग क्या कहते हैं? इसमें ज़र्फ़ कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन तेईस नंबर की तखल्लुस की मिसाल है। देखिए ऑप्शन ए में ही दिख रहा है गालिब। गालिब क्या है? एक तखल्लुस है। आप लोग जानते हैं शायर जो है ना, शायर हज़रात अपने शेर और शायरी के लास्ट लाइन में जो नाम यूज़ करते हैं उसको क्या कहते हैं? तखल्लुस कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सा लफ्ज़ मुज़क्कर है? एक और बात बता देना चाहती हूँ, ये जो क्वेश्चन है ना, तखल्लुस की मिसाल क्या है और ऑप्शन में दिया है क्या? गालिब। इस तरह से भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि गालिब क्या है, तखल्लुस है कि लक़ब है कि खिताब है? तो गालिब क्या है? एक तखल्लुस है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार आप लोगों के एग्जाम में बार बार रिपीट होने वाला क्वेश्चन है, तो इसको भी ध्यान में रखिएगा। हालांकि ये टॉप दो सा क्वेश्चन है और इनमें भी जो मैं आप लोगों को मस्ट vvi बता दे रही हूँ ना, उसको तो तुरंत ही याद कर लेना है, उसको तो कभी भूलना ही नहीं है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है कि इनमें से कौन सा लफ्ज़ मुज़क्कर है यानी कि पुल्लिंग है? तो सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए परचम, ये एक पुल्लिंग लफ्ज़ है। ठीक है, परचम लहरा रहा है, लहरा रही है नहीं, लहरा रहा है, यानी कि क्या है? ये एक मुज़क्कर है। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है कि हमद का मुतरादिफ क्या होगा? जी हाँ, मुतरादिफ ये भी एक टॉपिक है Urdu Grammar का जिससे क्वेश्चन देखने को मिलता है। मुतरादिफ का मतलब होता है पर्यायवाची शब्द, एक समान अर्थ रखने वाले शब्द को ही क्या कहते हैं? मुतरादिफ शब्द यानी कि मुतरादिफ लफ्ज़ कहते हैं। तो हमद का एक समान, एक जैसा मानी रखने वाला लफ्ज़ कौन सा है? तो हमद का एक जैसा मानी रखने वाला लफ्ज़ होता है जी हाँ सना। Option number A is the correct answer. हमद बोलिए या फिर सना बोलिए, बात एक ही है, अल्लाह ताला की तारीफ़ करना। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है कि मुहमल लफ्ज़ किसे कहते हैं? आप लोग जानते हैं जिसका कोई मानी ना हो। छब्बीस का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, जिसका कोई मानी ना हो उसको कहते हैं, उस लफ्ज़ को कहते हैं लफ्ज़ महमुल। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, काशिफ खेल रहा है, इस जुमले में काशिफ क्या है? काशिफ जो है खेलने का काम कर रहा है, जो व्यक्ति काम करता है, जो जो काम करता है उसको क्या कहते हैं हम लोग? फाइल कहते हैं। तो option number B is the correct answer. इस जुमले में काशिफ क्या है? फाइल है, यानी कि सब्जेक्ट है जो कि काम को कर रहा है। अगला सवाल कि दर्ज ज़ैल में साबका वाले लफ्ज़ की निशानदेही कीजिए। साबका वाला लफ्ज़ बताना है। ऑप्शन ए में है बागबान, बी में है पानदान, सी में है दुकानदार और डी में है ला इल्म। तो जी हाँ, ऑप्शन नंबर डी ही हो जाएगा ला इल्म, क्योंकि इल्म था स्टार्टिंग में क्या जुड़ गया है? ला, ला इल्म हो गया है, और जो स्टार्टिंग में जुड़ता है उसी को तो कहते हैं साबका, तो इसी वजह से option number D is the correct answer. अगला सवाल है सवाल नंबर ट्वेंटी नाइन कि ताज़ा हवा में हवा क्या है? देखिए ताज़ा तो हो जाएगा सिफत, यानी कि क्वालि ये विशेषता बता रहा है हवा कैसा है, ताज़ा है, यानी कि ताज़ा हो जाएगा सिफत यानी कि एडजेक्टिव। लेकिन किसकी क्वालिटी, किसकी विशेषता बताई जा रही है? हवा की विशेषता बताई जा रही है, तो हवा हो जाएगा क्या? मौसूफ। तो इसमें हवा क्या हो गया? मौसूफ। Option number A will be the correct answer. तीस नंबर क्वेश्चन है कि दर्ज ज़ैल में इसमें मुसग्गर कौन है?
ऑप्शन ए में है किताब, बी में है बागीचा, सी में है डब्बा और डी में है कुर्सी। तो इसमें मुसग्गर का मतलब, मुसग्गर का मतलब होता है छोटा किया हुआ, जिस नाम से छोटापन जाहिर हो उसको कहते हैं इसमें मुसग्गर। तो देखिए ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है ना बागीचा, इससे जाहिर क्या हो रहा है, छोटापन जाहिर हो रहा है कि बागीचा जो है ना बाग से छोटा है। तो सही जवाब ऑप्शन नंबर बी बागीचा। इकतीस नंबर क्वेश्चन की ज़ैल में अलिफ मकसूरा किस लफ्ज़ में है? ऑप्शन ए में है अगर, बी में है आम, सी में है आदमी और डी में है आदम। अलिफ मकसूरा उस तरह के अलिफ को कहते हैं जिसको खींच कर ना पढ़ा जाए, ठीक है, जैसे कि आम, इसको खींच कर, इस इस अलिफ को खींच कर पढ़ा जा रहा है आम, आदमी तो इसको भी खींच कर पढ़ा जा रहा है, आदम इसको भी खींच कर पढ़ा जा रहा है। तो बी सी डी ये नहीं होगा, सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए अगर। अगर में अलिफ को खींच कर नहीं पढ़ा जा रहा है, डायरेक्ट हम लोग जल्दी से पढ़ दे रहे हैं अगर, ठीक है। तो ये जो अलिफ कहलाएगा ये क्या कहलाएगा? अलिफ मकसूरा कहलाएगा। हालांकि इसके अलिफ मकसूरा और ममदूदा ये अलग से मैं आप लोगों को Urdu Grammar के टॉपिक जो कि अलिफ मकसूरा और ममदूदा है इसको मैं आप लोगों को अलग से पढ़ाई हूँ, अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है तो ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है कि ईमान की ज़िद क्या होगी? ईमान का ज़िद यानी कि उल्टा अर्थ रखने वाला शब्द, तो इसका सही जवाब होगा क्या? ऑप्शन नंबर बी, जी हाँ, कुफ्र। ईमान का ज़िद यानी कि अपोजिट वर्ड होता है कुफ्र। Next question, question number thirty three कि हक की ज़िद क्या होगी? हक का ज़िद यानी कि इसका अपोजिट वर्ड बताना है, इसका भी सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी बातिल, हक का बातिल, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर के दर्ज ज़ैल में इसमें मुसक्कर कौन है? मुसक्कर का मानी क्या होता है? छोटा किया हुआ। देखिए किताबचा डायरेक्ट दिख जा रहा है, किताबचा इससे जाहिर हो रहा है छोटापन, तो option number C is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है कि वहाँ मत जाओ, इस जुमले में मत जाओ कौन सा फेल है? तो फेल अम्र है ना, जिस जिस फेल जिस काम को करने का हुक्म दिया जाए उस काम को, उस फेल को क्या कहा जाता है? उस फेल को, एक मिनट यहाँ पर थोड़ी सी मिस्टेक हो रही है, यहाँ पर मत जाओ हुक्म तो दिया जा रहा है लेकिन नहीं करने का हुक्म दिया जा रहा है। वहाँ मत जाओ यानी कि जाना एक काम है ना, तो काम नहीं करने का हुक्म दिया जा रहा है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी फेल नहीं, क्योंकि जिस काम को करने से मनाही हो यानी कि हुक्म दिया जाए उस तरह के काम को कहते हैं फेल नहीं, और जिस काम को करने का हुक्म दिया जाए, ऑर्डर दिया जाए, उसको कहते हैं हम लोग फेल अमर। लेकिन यहाँ पर हुक्म तो दिया गया है लेकिन काम को नहीं करने का हुक्म दिया गया है, इसी वजह से सही जवाब क्या होगा? फेल नहीं। यहाँ पर ध्यान रखिएगा, इस तरह से गलती आप भी कर सकते हैं, तो पहले ठंडे दिमाग से क्वेश्चन को पढ़िएगा और उसके बाद से सोच समझ कर आंसर दीजिएगा। हड़बड़ी में, जल्दबाजी में आप लोग गलती मत कर दीजिएगा, ठीक है। Next question, question number thirty six है कि रूह की सिफत क्या होगी? रूह की सिफत आप लोगों को बताना है। एडजेक्टिव रूह का क्या होगा? ऑप्शन ए में है अरवाह, बी में है रूहानी, सी में है रूहानियत और डी में है रूमानी। सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी रूहानी is the correct answer.
ऑप्शन नंबर बी रूहानी, रूह की सिफत रूहानी। थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन है कि वकील की जमा क्या होगी? वकील का जमा होता है यानी कि प्लूरल बहुवचन वकला, यहाँ पर एन रहेगा वकला, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि अहमद आया होगा में आया होगा कौन सा फेल है? आया होगा, देखिए इसमें शक पाया जा रहा है ना कि पता नहीं अहमद आया है कि नहीं आएगा, यानी कि आया होगा, यानी कि ये जो है फेल ये माजी शकिया है। Option number C will be the correct answer. अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। सवाल नंबर थर्टी नाइन है कि हर्फ निदा की मिसाल क्या है? सही जवाब होगा लड़को, एक्सक्लेमेशन मार्क ये दिख रहा है ना, option number A is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, चालीस नंबर क्वेश्चन है कि लड़खड़ाहट क्या है? लड़खड़ाहट मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ाई हूँ, हासिल मसदर, चालीस का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, हासिल मसदर है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है कि दर्ज ज़ैल में ख़िताब कौन है? ख़िताब ऑप्शन ए में है अमीर शरीयत, बी में है खान बहादुर, सी में है शीखू और डी में है शाद। तो फोर्टी वन का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा खान बहादुर। डायरेक्ट दिख जा रहा है। देखिए अगर आप लोगों ने हमसे हर एक टॉपिक को पढ़ा है ना, Urdu Grammar का हर एक टॉपिक, तो आप लोगों के लिए ये सारा सवाल एकदम हलवा लग रहा होगा। बताइए लग रहा होगा कि नहीं लग रहा होगा? कमेंट में लिख कर ज़रूर बताइएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू है कि मैं दिल्ली जाऊंगा, यह कौन सा ज़माना है? जाऊंगा यानी कि गया नहीं है, मैं जाऊंगा यानी कि ये जो काम होगा आने वाले समय में होगा, आने वाले समय को यानी कि भविष्य को क्या कहते हैं उर्दू में? मुस्तकबिल कहते हैं। तो option number B will be the correct answer, fail मुस्तकबिल है, यानी कि ये जो फ़ेल है कौन से ज़माने से ताल्लुक़ रखता है? मुस्तकबिल से ताल्लुक़ रखता है, इस वजह से इस तरह के फ़ेल को क्या कहेंगे? फ़ेल मुस्तकबिल कहेंगे। Next question, question number forty three है कि पढ़ेगा किस तरह का फ़ेल है? पढ़ेगा ये एक मुस्तकबिल है, फ़ेल मुस्तकबिल है क्योंकि अभी पढ़ा नहीं है, पढ़ेगा आने वाले समय में पढ़ेगा, जो काम आने वाले समय में की जाती है उस तरह के काम को कहते हैं फ़ेल मुस्तकबिल। अगला सवाल है कि इल्म नहव में किसकी बहस होती है? इल्म नहव आप लोग को पढ़ाया गया है, जैसा कि मैं आप लोग को पढ़ाई हूँ कि उर्दू qawaid के पांच हिस्से हैं। पहला है इल्म हिज्जा, दूसरा है इल्म सर्फ और तीसरा है इल्म नहव। तो वही पूछा गया है इल्म नहव में किसकी बहस होती है, यानी कि इल्म नहव में किसके बारे में हम लोग पढ़ते हैं और इसमें किसकी बहस होती है। तो फोर्टी फोर का आप लोग जैसा कि जानते हैं जुमले से बहस होती है, यानी कि इल्म, इल्म, इल्म नहव के अंतर्गत हम लोग सिर्फ जुमले के बारे में पढ़ते हैं, सेंटेंस के बारे में पढ़ते हैं। तो option number B will be the correct answer. आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव कि इसमें फ़ाइल के लिए मिसाल है, इसमें आप लोगों को बताना है इसमें फ़ाइल की मिसाल कौन है। फ़ाइल कहते हैं सब्जेक्ट को, तो देखिए देखने वाला ऑप्शन ए में है, बी में है देखा हुआ, सी में है देखा गया और डी में है देखा। तो बताइए इसमें, इसमें फ़ाइल की मिसाल कौन है? देखने वाला, काम करने वाले इंसान को ही तो कहते हैं फ़ाइल यानी कि सब्जेक्ट। तो देखिए देखने वाला ये कोई ना कोई जो भी देखेगा, मतलब देखने वाला क्या कहलाएगा, इसमें फ़ाइल कहलाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। अगला सवाल है कि लफ्ज़ कितनी तरह के होते हैं? तो लफ्ज़ आप लोग जानते हैं, लफ्ज़ जो हैं वो दो तरह के होते हैं। Option number A is the correct answer. अगला क्वेश्चन है कि खार का हम सौत लफ्ज़ क्या होगा? देखिए यहाँ पर स्वाद से रहेगा सौत, ठीक है। खार का हम सौत लफ्ज़ यानी कि एक समान प्रोनाउंस होने वाला लफ्ज़, मतलब कि एक जैसा उसका आवाज़ निकले, उस तरह के उस तरह का लफ्ज़ बताना है। देखिए खार, इसको भी खार पढ़ा जाता है लगभग, जो इसको खार पढ़ते हैं हम लोग, ऑप्शन ए में जो है इसको भी इसका इसको भी क्या पढ़ा जाएगा, खार ही पढ़ा जाएगा। बस खार, यहाँ पर ख्वा वाव जो है ना इसको मिलाकर पढ़ेंगे खार, और इसको डायरेक्ट पढ़ेंगे खार। तो इन दोनों में प्रोनाउंसिएशन, इन दोनों लफ्ज़ का प्रोनाउंसिएशन क्या हो रहा है, मिल रहा है, आवाज़ एक ही जैसा निकल रहा है, यानी कि ये दोनों लफ्ज़ जो है ना एक दूसरे के हम सौत लफ्ज़ हैं। तो ऑप्शन नंबर ए ही हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही जवाब। ये एक दूसरे के क्या है, हम सौत लफ्ज़ है, दोनों का प्रोनाउंसिएशन आवाज़ जो है ना निकल रहा है वो एक जैसा निकल रहा है, खार और ख्वार। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट है कि दर्ज ज़ैल में उर्फ़ की मिसाल कौन है? उर्फ़ की मिसाल ऑप्शन ए में है अमीरुल हिंद, बी में है डॉक्टर, सी में है शाद और डी में है जुम्मन। जी हाँ, option number D is the correct answer, Jumman ये उर्फ़ की मिसाल है। ठीक है, next question, question number forty nine की दर्ज ज़ैल में मुअन्नस कौन है? मुअन्नस यानी कि स्त्रीलिंग लफ्ज़ बताना है। ऑप्शन ए में है एहसान, बी में है जलवा, सी में है तौबा और डी में है मुनाजरा। सही जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा तौबा। मैं तौबा करती हूँ। ठीक है, तो तौबा जो है ना ये एक लफ्ज़ क्या है, एक मुअन्नस लफ्ज़ है, स्त्रीलिंग लफ्ज़ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पचास नंबर, पचास नंबर क्वेश्चन पर हम लोग पहुंच चुके हैं। फटाफट आप लोग आंसर बताइए। यह नई गाड़ी है में मौसूफ़ कौन है? जैसा कि आप लोग को पता चल ही गया होगा, जिसकी क्वालिटी बताई जाए, जिसकी विशेषता बताई जाए, उसको कहते हैं हम लोग मौसूफ़। तो नई गाड़ी, इस लफ्ज़ में गाड़ी की विशेषता तो बता रहा है नई, तो नई हो जाएगा सिफत, जो कि विशेषता बता रहा है कि गाड़ी कैसी है, नई है। लेकिन किसकी विशेषता बता रहा है, गाड़ी की विशेषता बता रहा है, तो जिसकी विशेषता बताई जाए उसको कहते हैं मौसूफ़। तो गाड़ी क्या हो जाएगा, मौसूफ़। Option number C is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, इक्यावन नंबर सवाल पर हम लोग पहुंच चुके हैं। अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया है तो ये बहुत गलत बात है। अगर आप लोगों को मज़ा आ रहा है हर एक क्वेश्चन आप लोगों को करने में और हर एक क्वेश्चन पर कमांड करने में और क्वेश्चन को समझने में, हर एक क्वेश्चन को बढ़िया तरीके से उस क्वेश्चन को मैं जैसा कि डीपली समझा भी रही हूँ, अगर समझने में मज़ा आ रहा है और वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक शेयर तो फटाफट बनता है, लाइक शेयर ज़रूर करें और चैनल पर नए नए आए हुए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। इक्यावन नंबर क्वेश्चन है कि कलमा की कितनी किस्में हैं?
ऑप्शन ए में है दो, बी में है तीन, सी में है चार और डी में है पाँच। सही जवाब फिफ्टी वन का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा तीन। कलमा की तीन किस्में हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं फटाफट। अब मैं यहाँ पर डीपली नहीं बताऊंगी क्योंकि ऑलरेडी मैं आप लोगों को Urdu Grammar पढ़ाई थी तो हर एक टॉपिक को एकदम डीपली पढ़ाई थी और बताई भी थी। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू है कि किताब पढ़ी गई कौन सा फेल है। किताब पढ़ी गई, पता नहीं है किसने पढ़ी लेकिन पढ़ी गई है। तो जिस फेल का, जिस फेल का फाइल पता ना हो, यानी कि काम करने वाला ही गायब हो, काम करने वाला का नाम ही नहीं बताया गया हो, उस तरह के फेल को कहते हैं हम लोग फेल मजहूल। Option number B is the correct answer. ये जो फेल है ये क्या कहलाएगा? फेल मजहूल कहलाएगा, क्योंकि किताब तो पढ़ी गई है लेकिन किसने पढ़ी है ये नहीं बताया गया है, तो ये फेल मजहूल option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, रहमत आलिम में कवायद की कौन सी तरकीब है? तिरपन का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा मुरक्कब तौसीफ़ी। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं, सिक्ता का मतलब क्या होता है? मुख्तसर ठहराव, यानी कि बहुत छोटा ठहराव। Option number A is the correct answer. बहुत आसान है ये। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव है कि किस लफ्ज़ का मानी ख़त होता है? मकतूब का मतलब ख़त होता है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सही जवाब। ठीक है, फटाफट आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स कि जुमले में था किसकी अलामत है, यानी कि जिस जुमले के लास्ट में था होता है वो किस चीज़ की अलामत करता है। ऑप्शन ए में है माजी करीब, बी में है माजी मुतलक, सी में है माजी एहतमाली और डी में है माजी बईद। ये हर एक टॉपिक में आप लोगों को पढ़ा चुकी हूँ ऑलरेडी। तो बताइए सही जवाब इसका क्या होगा? इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, माजी बईद। जैसे कि महमूद, महमूद आया और लास्ट में क्या जुड़ गया? था। महमूद आया था। इससे पता क्या चल रहा है कि महमूद आया था, यानी कि आने का काम बहुत पहले हो चुका था, हो चुका है। महमूद आया था यानी कि बहुत पहले आया था। तो इस तरह के फेल को क्या कहेंगे? माजी बईद। पहचाने का ट्रिक है, लास्ट में था देखने को मिलेगा। वही पूछा गया है कि जिस जुमले में लास्ट में था हो उसको क्या कहते हैं? माजी बईद कहते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवन है कि अफजल ने किताब पढ़ा। इस जुमले में पढ़ा क्या है? पढ़ा आप लोग जानते हैं, पढ़ा एक फेल है यानी कि क्रिया है। पढ़ना आप लोग जानते हैं फेल है, क्रिया को ही क्या कहा जाता है उर्दू में? फेल। तो पढ़ा fail. Next question, question number fifty eight कि मुनासिब लफ्ज़ से जुमला मुकम्मल कीजिए। मुनासिब लफ्ज़ से यहाँ पर आप लोग को जुमला मुकम्मल करना है। बताइए वो मुनासिब लफ्ज़ कौन सा है? तुम क्या कर रही और डैश डैश, मुनासिब लफ्ज़ ढूंढिए। ऑप्शन ए में है, है तुम क्या कर रही है, ये तो होता नहीं है, ए नहीं होगा।
तुम क्या कर रही हूँ, हूँ भी नहीं होगा, ऑप्शन नंबर बी भी गलत। तुम क्या कर रही हो, तो जी हाँ ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। यहाँ पर क्या रहेगा, हो, तुम क्या कर रही हो। ये तो बहुत आसानी है, तो बच्चा भी बता सकता है, इसमें ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 59 है कि इसमें आला की मिसाल क्या है। इसमें आला आप लोगों को बताना है, बहुत ही आसान सवाल ये भी है। जिस नाम से औजार या फिर हथियार का होना जाहिर हो उस तरह के नाम को कहते हैं हम लोग क्या, इसमें आला। देखिए ऑप्शन ए में ही आरी दिख रहा है ना, औजार का नाम, तो ऑप्शन नंबर ए धीरे से टिक कर दीजिए। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, साठ नंबर क्वेश्चन पर हम लोग पहुंच चुके हैं। क्वेश्चन है कि शर्म का मुतरादिफ क्या होगा। शर्म का एक समान अर्थ रखने वाला लफ्ज़, एक समान मानी, एक जैसा मानी रखने वाला अर्थ, एक जैसा मानी रखने वाला लफ्ज़ आप लोग को बताना है। तो शर्म बोलिए या फिर हया बोलिए, बात एक ही है, यानी कि दोनों का मानी एक ही है। तो option number A is the correct answer. शर्म का मुतरादिफ क्या हो जाएगा, हया, क्योंकि दोनों का मतलब एक ही है। अमानत की ज़िद क्या होगी, अमानत की ज़िद यानी कि अपोजिट वर्ड बताना है। ऑप्शन ए में है इमामत, बी में है ख़यानत, सी में है दयानत और डी में इनमें से कोई नहीं। सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी ख़यानत, अमानत का ज़िद ख़यानत। अगला सवाल कि अरबी हुरूफ़ तहजी की कुल कितने हुरूफ़ है, ये भी क्वेश्चन पूछा हुआ है आप लोग के एग्जाम में, और इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी उनतीस। ठीक है, अरबी अल्फ़ाबेट में पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री है कि हम लोग रोज़ स्कूल जाते हैं। हो सकता है कि इस बार जो है ना आप लोग के एग्जाम में उर्दू हुरूफ़ तहजी की तादाद पूछ दे कि उर्दू हुरूफ़ तहजी के कुल कितने हुरूफ़ हैं, और ये मैं आप लोगों को Urdu Grammar का जो वन शॉट वीडियो है उसमें स्टार्टिंग में ही बताई थी। तो आप लोग अब हमें कमेंट में, में लिख कर बताएंगे कमेंट बॉक्स में कि उर्दू हुरूफ़ तहजी के कुल कितने हुरूफ़ हैं। ठीक है, चलिए कमेंट में लिख कर ज़रूर बताइए अगर आप लोगों ने वीडियो देखा है तो। अगर नहीं देखा है, अगर आप लोगों को नहीं पता है तो मैं कहूँगी कि आप लोग Urdu Grammar का वन शॉट वीडियो ज़रूर देखिए, लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है। Urdu Grammar का वो वन शॉट का वीडियो देखकर आप लोग टोटल Urdu Grammar के टॉपिक पर कमांड कर सकते हैं। ठीक है, चलिए फटाफट आगे बढ़ते हैं। हम लोग रोज़ स्कूल जाते हैं, यहाँ पर देखिए हैं तो लिखी जाए, चलिए इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर डी दिखी जा रहा है, हम लोग रोज़ स्कूल जाते हैं रहेगा। ठीक है, सिक्सटी थ्री का option number D. Question number sixty four है कि दर्ज ज़ैल में कौन सा लफ्ज़ मुअन्नस है, तो इसका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन ए में है आराम, बी में है उर्दू, सी में है आसमान और डी में है स्कूल। मुअन्नस यानी कि स्त्रीलिंग जो लफ्ज़ है वो है Urdu. Option number B is the correct answer. और एक और चीज़, जैसा कि मैं आप लोगों को मुज़क्कर और मुअन्नस पहचानने का ट्रिक भी बताई थी, तो वो वीडियो अगर आप लोग नहीं देखे हैं तो ज़रूर देख लीजिएगा। और Urdu Grammar के वन शॉट वीडियो में भी बताई हूँ वो ट्रिक। लेकिन फ़िलहाल यहाँ पर एक और चीज़ मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ कि भाषा का कोई, कोई भी भाषा का नाम क्यों ना हो, वो मुअन्नस ही लफ्ज़ कहलाता है। जैसे कि उर्दू, हिंदी, बंगाली, मराठी, कोई भी भाषा का नाम मुअन्नस यानी कि स्त्रीलिंग कहलाता है। ठीक है, ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव है कि अहमद अंग्रेज़ी सीखता है, इस जुमले में सीखता है कौन सा फ़ेल है? ऑप्शन ए में है फ़ेल माजी, बी में है फ़ेल हाल, सी में फ़ेल मुस्तकबिल और डी में है इनमें से कोई नहीं। हालांकि यहाँ पर गलत टाइप हो गया है, फ़ेल इस तरह से रहेगा। उर्दू टाइपिंग में थोड़ी बहुत मिस्टेक चलती रहती है, आप लोग ज़रा इसको इग्नोर कीजिएगा, मैं आप लोग को खुद पढ़कर ही बता दे रही हूँ। तो अहमद अंग्रेज़ी सीखता है, इस जुमले में सीखता जो है ना, ये आप लोगों को पता होना चाहिए फ़िलहाल है, क्योंकि सीखता है काम अभी प्रेजेंट में होता है। Option number B is the correct answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन छियासठ नंबर क्वेश्चन है कि कदीम की ज़िद यानी कि अपोजिट वर्ड क्या होगा? कदीम की ज़िद यानी कि अपोजिट वर्ड होता है जदीद। Option number C is the correct answer. कदीम का मतलब होता है पुराना, जदीद का मतलब होता है नया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन कि लफ्ज़ नान का सही मानी क्या है? नान का मतलब सही मानी अर्थ बताना है आप लोगों को, मीनिंग बताना है। ये तो बहुत हलवा क्वेश्चन है। ऑप्शन ए में है रोटी, तो क्या रोटी ही होगा? तो जी हाँ, बिल्कुल रोटी ही होगा। नान का सही मानी क्या होता है? रोटी। अकरम डरपोक है, इस जुमले में डरपोक क्या है? अब बताइए, अकरम डरपोक है, इस जुमले में डरपोक बताना है। ऑप्शन ए में है मौसूफ़, बी में है सिफत, सी में है फ़ेल और डी में है फ़ाइल। अब यहाँ पर इसका जो सही जवाब होगा वो मैं बता देना चाहती हूँ, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सिफत, क्योंकि अकरम डरपोक है, अकरम की विशेषता बताई जा रही है। अकरम की विशेषता हमें इस लफ्ज़ से पता चल रहा है डरपोक से, यानी कि डरपोक जो है ना अकरम की क्वालिटी बता रहा है कि अकरम कैसा है, डरपोक। तो डरपोक हो जाएगा क्या? सिफत। लेकिन किसकी क्वालिटी बताई जा रही है? अकरम की ना, तो यहाँ पर अकरम हो जाएगा मौसूफ़। तो यहाँ पर ध्यान में रखिएगा, या तो आप लोगों को पूछेगा कि बताइए अकरम कौन क्या है, तो अकरम हो जाएगा मौसूफ़। लेकिन यहाँ पर क्या पूछा गया है? डरपोक पूछा गया है कि बताइए डरपोक क्या है इस जुमले में, तो डरपोक क्या हो जाएगा? सिफत यानी कि एडजेक्टिव हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन कि लोहे के चने चबाना मुहावरे का क्या मतलब है? ये एकदम हलवा क्वेश्चन है। ऑप्शन ए में है दुश्वार काम करना, बी में आसान काम करना, सी में आराम करना और डी में है बेकार रहना। सही जवाब ऑप्शन नंबर ए में ही दिख रहा है, दुश्वार काम करना लोहे के चने चबाने इस मुहावरे का मतलब है। अगला सवाल सत्तर नंबर की हम लोग नमाज पढ़ते हैं, इस जुमले में हम लोग कौन सा सीगा है? तो हम लोग जो नमाज पढ़ते हैं ना, इसमें हम लोग आप लोग को पता होना चाहिए ये जमा मुतकल्लिम है, क्योंकि हम लोग की बात हो रही है, मुतकल्लिम है, और हम लोगों में यानी कि प्लूरल की बात हो रही है, जमा की बात हो रही है, तो जमा मुतकल्लिम। Option number A will be the correct answer. सत्तर क्वेश्चन हो चुका है, इकहत्तर नंबर क्वेश्चन पर हम लोग पहुंच चुके हैं। फटाफट आप लोग वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दें, ठीक है, क्योंकि बहुत ही मेहनत मुशक्क़त के बाद ये इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि उर्दू qawaid के हैं, उर्दू qawaid के बहुत ही कम ही क्वेश्चन देखने को मिलता है, लेकिन आप लोगों का कमेंट बहुत ज़्यादा आया था जिसकी वजह से मैं urdu qawaid का ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आप लोगों को करा रही हूँ, तो इस बात पर लाइक शेयर तो ज़रूर बनता है। फटाफट वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दें, अभी तक लाइक शेयर नहीं किए हैं तो ठीक है। इकहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि दर्ज ज़ैल में इसमें मार्फा की निशानदही कीजिए। इसमें मार्फा बताना है। इसमें मार्फा का मतलब होता है प्रॉपर नाउन, किसी ख़ास नाम को, चाहे वो ख़ास नाम किसी इंसान का हो, जगह का हो या फिर जानवर का हो, किसी भी चीज़ के ख़ास नाम को कहते हैं इसमें मार्फा। तो देखिए ऑप्शन ए में है कलम, कलम तो होगा नहीं क्योंकि कलम में सभी तरह की कलम आ जाएंगी। बी में है नदी, नदी भी नहीं होगा क्योंकि नदी में सभी तरह की नदी आ जाएंगी, कोई ख़ास नदी का नाम नहीं लिया गया है। सी में है पहाड़, पहाड़ भी नहीं होगा क्योंकि पहाड़ में सभी तरह के पहाड़ आ जाएंगे, कोई भी एक ख़ास पहाड़ का नाम नहीं लिया गया है। लेकिन ऑप्शन नंबर डी में है गंगा। जी हाँ, गंगा नदी एक ख़ास नाम, नदी में भी एक ख़ास नाम लिया लिया गया है क्या, गंगा नदी। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन कि दोहा में कितने मिसरे होते हैं। इसका भी ट्रिक मैं आप लोगों को बताई थी ना, दो से दोहा, दो से दो। दोहा में कितने मिसरे, दो मिसरे। बहत्तर का ऑप्शन नंबर डी। आगे बढ़ते हैं, दर्ज ज़ैल में उस लफ्ज़ की निशानदही कीजिए जिसमें नून गुन्ना है। नून गुन्ना आप लोग जानते हैं, नून गुन्ना और नून माकूफ दो होता है ना, नून की दो किस्में। तो दर्ज ज़ैल में उस लफ्ज़ की निशानदेही करना है जिसमें नून गुन्ना हो। ऑप्शन ए में है दरबान, बी में है अरमान, सी में है सामान और डी में है चांद। तो जी हाँ, ऑप्शन नंबर डी में ही चांद दिख रहा है। इसमें क्या है, ये जो नून है ये नून गुन्ना है, चे अल जबर, चे अलिफ जबर चा, नून गुन्ना और दाल माकूफ, चांद, ये पढ़ा जाता है ना। तो option number D is the correct answer. इसमें जो नून है वो क्या है, नून गुन्ना है। ठीक है, next question, question number seventy four है कि दर्ज ज़ैल में लाका को तलाश कीजिए। लाका बताना है, ला से लास्ट, ला से लाका, यानी कि जो लास्ट में जुड़ जाए। देखिए कौन सा लफ्ज़ है जिसमें लास्ट में कोई, आप यूँ कह सकते हैं, हुरूफ का मजमुआ जुड़ा हुआ है। सेवेंटी फोर का ऑप्शन नंबर देखिए, अनपढ़ तो होगा नहीं क्योंकि पहले पढ़ था, इसमें स्टार्टिंग में अन जुड़ा है तो इसमें तो साबका है। हासिल था स्टार्टिंग में जुड़ा हुआ है, यानी कि ये भी साबका है। वज़ू था लास्ट में जुड़ा हुआ है खाना, तो जी हाँ ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही जवाब, क्योंकि इसमें क्या है, लाहका है। आगे बढ़ते हैं, सेवेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन की अबद, अबद का हम सौत लफ्ज़ बताना है, स्वाद से रहेगा हम सौत लफ्ज़, यानी कि एक जैसा आवाज़ निकलने वाला लफ्ज़। ऑप्शन ए में है अर्ज़, ये भी नहीं होगा। बी में है अलिफ वाला अर्ज़, ये भी नहीं होगा। सी में है अबद, तो जी हाँ यही होगा बिल्कुल सही जवाब, क्योंकि ये अबद ऐन वाला अबद बोलिए या फिर अलिफ वाला अबद बोलिए, दोनों का प्रोनाउंसिएशन आवाज़ जो है ना बिल्कुल सेम है, तो इस वजह से ये एक दूसरे के हम सौत लफ्ज़ है। अठहत्तर, एक मिनट रुक जाए, सेवेंटी सिक्स ना है, छिहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि दर्ज ज़ैल में कौन सा लफ्ज़ मुज़क्कर है, यानी कि पुल्लिंग है, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी। जी हाँ, डायरेक्ट आंसर ही बता दे रही हूँ। बादल जो है ना, ये एक मुज़क्कर लफ्ज़ है, यानी कि पुल्लिंग है, ठीक है। बादल छा गया, ऐसे थोड़ा ना हम लोग बोलते हैं बादल छा गई, क्योंकि बादल एक मुज़क्कर लफ्ज़ है, बादल छा गया होगा। सतहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि दर्ज ज़ैल में अलिफ मकसूरा किस लफ्ज़ में है? ऑप्शन ए में है अदब, बी में है आग, सी में है आदम और डी में है आप। देखिए, जिस अलिफ को, जैसा कि मैं आप लोगों को बताई, खींच कर पढ़ा जाता है उसको कहते हैं अलिफ ममदूदा, और जिस अलिफ को खींच कर नहीं पढ़ा जाता है उसको कहते हैं अलिफ मकसूरा। तो यहाँ पर अलिफ मकसूरा लफ्ज़ की पहचान करनी है। अलिफ मकसूरा जिसको खींच कर नहीं पढ़ा जाए, अदब इसको खींच कर नहीं पढ़ा जा रहा है, तो option number A is the correct correct answer. आग इसको खींच कर पढ़ा जा रहा है तो ये नहीं होगा। आदम इसको भी खींच कर पढ़ा जा रहा है, ये भी अलिफ मकसूरा नहीं है। और आप इस अलिफ को भी खींच कर पढ़ा जा रहा है, यानी कि ये भी अलिफ मकसूरा नहीं है। अदब इसको हम लोग डायरेक्ट अलिफ को ज़्यादा खींच कर नहीं पढ़ रहे हैं, डायरेक्ट अदब पढ़ दे रहे हैं। तो इसमें जो अलिफ है ये क्या है, अलिफ मकसूरा है, इसी वजह से सही जवाब ऑप्शन नंबर ए होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं फटाफट। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट है कि सीने पर सांप लोटना मुहावरे का क्या मतलब है? ऑप्शन ए में है सांप पालना, बी में है सांप से खेलना, सी में है हसद करना और डी में है गुरूर करना। सही जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, हसद करना। Next question, question number seventy nine है कि इल्म की कितनी किस्में हैं? सॉरी, इल्म में पढ़ रही हूँ, अलम की, अलम की कितनी किस्में हैं? सेवेंटी नाइन का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, पाँच किस्में हैं। अलम की किस्में मैं आप लोगों को ऑलरेडी बताई हूँ, इसमें अलम इसमें जब मैं आप लोगों को पढ़ा रही थी तो वहाँ पर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अस्सी नंबर क्वेश्चन कि दर्ज ज़ैल में साबका की निशानदही कीजिए। इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। देखिए कायदा के आगे क्या जुड़ा है, स्टार्टिंग में शुरू में बा जुड़ा है, यानी कि ये क्या है, साबका है। Option number B is the correct answer. इक्यासी नंबर क्वेश्चन है कि किस फेल में फेल हाल और मुस्तकबिल दोनों पाए जाते हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी फेल मज़ारे। Option number C is the correct answer. बयासी नंबर सवाल है कि दर्ज ज़ैल में इस्म नकरा की निशानदही कीजिए। इसका सही जवाब डी फल। ऑप्शन नंबर डी इस्म नकरा जिससे पूरी जाति का पता चले, तो ऑप्शन नंबर डी फल में सभी तरह के फल आ जाएंगे, यानी कि फल की पूरी जाति आ जाएगी। अगला सवाल तिरासी नंबर की दर्ज ज़ैल में इसमें मुआवजा की निशानदेही कीजिए। ऑप्शन नंबर ऑप्शन ए में है झाड़ू, बी में है बहादुर, सी में है पुराना और डी में धुलाई। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा धुलाई। एटी फोर नंबर क्वेश्चन की मानी के एतबार से इस्म की कितनी किस्में हैं? मानी के एतबार से इस्म की दो किस्में हैं। चौरासी का ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अस्पताल क्या है?
अस्पताल एक जगह का नाम है ना, तो धीरे से आप लोग इसमें ज़र्फ़ टिक कर दीजिए, क्योंकि जगह या फिर वक्त के नाम को इसमें ज़र्फ़ कहा जाता है। इसी वजह से इसमें ज़र्फ़ के भी दो टाइप होते हैं, इसमें ज़र्फ़ ज़मा और इसमें ज़र्फ़ मका। क्वेश्चन नंबर 86 है कि बामानी लफ्ज़ को क्या कहते हैं? जिस लफ्ज़ का कुछ ना कुछ मानी हो उस तरह के लफ्ज़ को कहते हैं कलमा। ठीक है, अगला क्वेश्चन, दर्ज ज़ैल में इसमें आला की निशानदेही कीजिए जिससे औज़ार या फिर हथियार का इजहार हो, ज़ाहिर हो। तो ऑप्शन नंबर बी देखिए, औज़ार या फिर हथियार का नाम है ना, तो option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, 88 नंबर क्वेश्चन है कि दर्ज ज़ैल में इसमें ज़र्फ़ कौन है? देखिए स्कूल ऑप्शन नंबर ए में ही दिख रहा है स्कूल, रुक जाए, जी हाँ, ऑप्शन ए में ही है क्या, स्कूल। स्कूल जगह का नाम है ना, तो सही जवाब ए। आगे बढ़ते हैं, दो दिन बाद इम्तहान होगा, यह ज़माना की कौन सी किस्म है? होगा अभी हुआ नहीं है, यानी कि आने वाले समय में होगा, तो ऑप्शन नंबर बी लगा दीजिए, मुस्तकबिल। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन नब्बे नंबर कि दर्ज ज़ैल में कौन सा लफ्ज़ मुज़क्कर है? तो वो होगा शहर। ये लफ्ज़ क्या है? मुज़क्कर है, शहर लफ्ज़ एक मुज़क्कर लफ्ज़ है। इक्यानवे नंबर क्वेश्चन है कि दर्ज ज़ैल में नून गुन्ना वाले लफ्ज़ की निशानदेही कीजिए जिसमें नून गुन्ना हो। तो देखिए ऑप्शन ए ही हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। आंगन में ही क्या है? नून गुन्ना है, अलिफ मद आ नून गुन्ना। ठीक है, तो देखिए इसमें जो ये नून है ना, ये नून गुन्ना है, तो सही जवाब आंगन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। बानवे नंबर क्वेश्चन है कि बातिन की ज़िद क्या होगी, यानी कि उल्टा अपोजिट वर्ड, तो वो होगा ज़ाहिर, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, तिरानवे नंबर क्वेश्चन की अभी अबू हनीफा किस तरह का नाम है? अबू हनीफा, जैसा कि मैं आप लोगों को ट्रिक भी बताई हूँ, जिस नाम के स्टार्टिंग में अबू लगा हो, उम लगा हो, ठीक है, या फिर जैसा कि मैं आप लोगों को बताई थी अबू उम्म या फिर बिंत लगा हो, ठीक है, इस तरह का बिंत लगा हो, उस तरह के नाम को आप लोगों को क्या कह देना है? लक़ब कह देना है। तो तिरानवे का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 94 है कि एक हर्फ को दोबारा पढ़ने की अलामत का क्या नाम है? कौन सा अलामत लगता है जिसकी वजह से हम लोग उस हर्फ को दो बार पढ़ते हैं? तो आप लोग जानते हैं तशदीद, option number C is the correct answer. तशदीद का सिंबल इस तरह से होता है, ये तशदीद जिस पर भी लगता है ना उस लफ्ज़ को दो बार पढ़ा जाता है, उस हर्फ को, सॉरी, उस हर्फ को दो बार पढ़ा जाता है। पंचानवे नंबर क्वेश्चन है कि माजी नातमाम की मिसाल कौन है? ऑप्शन ए में है वो आया होगा, बी में है वो आते थे, तो जी हाँ ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा वह आते थे।
क्योंकि माजी नातमाम उस तरह के फ़ेल को कहते हैं जो फ़ेल पास्ट टाइम में लगातार होता था, वो आते थे, यानी कि पास्ट टाइम में गुजरे हुए ज़माने में लगातार आते थे, ठीक है ना, यानी कि ये काम लगातार होता था पास्ट टाइम में। 96 नंबर क्वेश्चन है कि वर्क की जमा क्या होगी। वर्क का जमा यानी कि प्लूरल बहुवचन बताना है। ऑप्शन ए में है वर्को, बी में है औराक, सी में है वराक और डी में इनमें से कोई नहीं। सही जवाब होगा 96 का ऑप्शन नंबर बी औराक is the correct answer. Next question है कि दर्ज ज़ैल में मुअन्नस लफ्ज़ की निशानदेही कीजिए, यानी कि स्त्रीलिंग लफ्ज़ बताना है। ऑप्शन ए में है नज़्म, बी में है कागज़, सी में है आबरू और डी में है कलम। सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी आबरू। 98 नंबर क्वेश्चन है कि इल्म की जमा क्या होगी। तो इल्म की जमा होती है उलूम, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। 99 घर जाओ कौन सा जुमला है, इसमें हुक्म ऑर्डर दिख रहा है ना, ऑर्डर जिस जुमले में उस तरह के जुमले को कहते हैं अमरिया जुमला। तो 99 का ऑप्शन नंबर ए। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 100 है, यानी कि 100 नंबर सवाल कि भारत रत्न क्या है। भारत रत्न जो है ना वो एक खिताब है जो कि सरकार की तरफ से दी जाती है। तो option number D is the correct answer, ठीक है। तो यहाँ पर 100 क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। अब जो हम लोग नेक्स्ट 100 क्वेश्चन करेंगे ना, 200 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने वाले हैं, तो अभी तो हम लोग 100 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए। अभी जो हम लोग 100 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट करने जा रहे हैं, जरा मैं इसको फास्ट कराऊंगी। जी हाँ, तो देखिए फिर से स्टार्ट होगा क्वेश्चन नंबर 1 से। Urdu Grammar लिखा हुआ है और अहम तरीन मारूजी सवालात यानी कि मस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है ये। अब फिर से क्वेश्चन नंबर 1 से स्टार्ट हो रहा है क्योंकि हम लोग ऑलरेडी 100 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट कर दिए हैं। अब जो हम लोग ये 100 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है इसको ज़रा मैं फास्ट कराऊंगी। देखिए सबसे पहला सवाल है कि हाल का जमा क्या होगा, यानी कि प्लूरल बहुवचन। हाल का जमा होगा अहवाल, option number B is the correct answer. हाल का जमा हालात नहीं होगा, अहवाल होगा, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 2 है कि शाम क्या है। शाम क्या है? ऑप्शन ए में है इसमें आला, बी में इसमें ज़र्फ, सी में इसमें फ़ाइल और डी में है हासिल मस्दर। तो जी हाँ, इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर बी होगा, इसमें ज़र्फ, क्योंकि वक्त या फिर जगह के नाम को क्या कहते हैं, इसमें ज़र्फ कहते हैं। तो शाम क्या है, एक वक्त का नाम है। अगला सवाल तीसरा क्वेश्चन है कि दर्ज ज़ैल में इसमें मारफा कौन है। ख़ास नाम को कहते हैं इसमें मारफा। ऑप्शन ए में है महल, बी में है ताजमहल। तो जी हाँ, एक ख़ास नाम दे दिया गया है। महल में भी कौन सा महल, ताजमहल, तो ये एक ख़ास नाम है। Option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 4 कि महमूद पटना से वापस आ गया, इस जुमले में महमूद क्या है, महमूद फ़ाइल है। Option number A is the correct answer. Subject है जो कि काम को कर रहा है।
फाइव नंबर क्वेश्चन है कि मरियम ज़हीन लड़की है, इस इनमें ज़हीन क्या है? मरियम ज़हीन लड़की है, ज़हीन क्या है? एक सिफत है। फाइव का ऑप्शन नंबर सी बताया जा रहा है कि मरियम कैसी लड़की है, तो ज़हीन लड़की है। ज़हीन क्वालिटी यानी कि विशेषता बता रहा है तो सिफत कहलाएगा। और वहीं पर मरियम क्या कहलाती बताइए? मौसूफ़ कहलाती। अगला सवाल है कि जदीद की ज़िद क्या होगी? जदीद यानी कि क्या होता है? जदीद का मतलब होता है नया और कदीम का मतलब होता है पुराना। तो जदीद की ज़िद यानी कि अपोजिट वर्ड होता है कदीम। Option number C is the correct answer. आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन कि रुबाई का जमा क्या होगा? रुबाई का जमा जो होता है यानी कि प्लूरल, वो होता है रुबाइयात। Option number B. Question number eight है कि मैं नाचता हूँ कौन सा सीगा है? मैं नाचता हूँ ये एक वाहिद मुतकल्लिम है, क्योंकि मैं की बात हो रही है यानी कि मुतकल्लिम है और मैं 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 वाहिद हूँ तो वाहिद मुतकल्लिम, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन की हरकत का जमा क्या होगा? हरकत का जमा होता है हरकात, ऑप्शन नंबर डी में है हरकात। आगे बढ़ते हैं। दस नंबर सवाल है कि रहमत की ज़िद, रहमत का ज़हमत यानी कि अपोजिट वर्ड, इसका भी ऑप्शन नंबर डी होगा। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है कि सुकून का ज़िद क्या होगा? सुकून का ज़िद होगा हरकत, अपोजिट वर्ड हरकत, ऑप्शन नंबर सी। बारह नंबर क्वेश्चन की दर्ज ज़ैल में से मुअन्नस लफ्ज़ बताइए। मुअन्नस लफ्ज़ कौन सा है? ऑप्शन ए में है घबराहट, बी में है मोती, सी में है आफ्ताब और डी में है समुंदर। सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए घबराहट। मेरी मुझे घबराहट हो रही है, ऐसे नहीं बोला जाएगा कि मुझे घबराहट हो रहा है, मुझे घबराहट हो रही है। तो ऑप्शन नंबर ए ये एक मुअन्नस यानी कि स्त्रीलिंग लफ्ज़ है। तेरह नंबर क्वेश्चन है कि दर्ज ज़ैल में से मुज़क्कर लफ्ज़ बताइए। तो जो मुज़क्कर लफ्ज़ है ना वो है मोती। Option number C is the correct answer. मोती चमकीला है, ऐसे थोड़ा ना होता है कि मोती चमकीली है, नहीं मोती चमकीला है, तो ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ते हैं। दर्ज ज़ैल में से कौन सा लफ्ज़ मुअन्नस है यानी कि स्त्रीलिंग है? सही जवाब ऑप्शन नंबर बी गंगा। गंगा एक मुअन्नस लफ्ज़ है। कलम क्या है? कलम एक इस्म है जो कि नाम है, ऑप्शन नंबर ए। इसमें तो कोई सोचने वाली बात ही नहीं है। सोलह नंबर क्वेश्चन की मिर्ज़ा अब्दुल्ला का गालिब में गालिब क्या है? तो गालिब एक तखल्लुस है। मैं बोली थी ना, या तो पूछेगा कि बताइए गालिब क्या है तो तखल्लुस दिया रहेगा, नहीं तो पूछेगा कि बताइए निम्नलिखित में से तखल्लुस कौन है। तो ज़्यादातर ऑप्शन में गालिब ही देता है क्योंकि मिर्ज़ा गालिब को सभी लोग लगभग लोग जान रहे होते हैं, ठीक है। बहुत बड़े शायर थे ना मिर्ज़ा गालिब। आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अब सेवेंटीन आप लोगों के स्क्रीन के ऊपर आ चुका है कि सलीमा बच्चों को पढ़ा रही है, इसमें बच्चे क्या हैं? बच्चे जो है ना वो मफऊल है। Option number C is the correct answer. Salima तो हो जाएगी फ़ाइल, पढ़ाना हो जाएगा क्या, फेल, और पढ़ाने का असर किस पर पड़ेगा, बच्चों पर, तो जिस पर असर पड़ता है उसे कहते हैं हम लोग मफूल, तो इसीलिए बच्चे हो जाएंगे मफूल। अठारह नंबर क्वेश्चन की अख्तर ख़त लिखता है, इसमें लिखना क्या है? अख्तर ख़त लिखता है, इसमें लिखना क्या है, फेल है यानी कि काम है, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन कि कुछ मेहमान यहाँ आने वाले हैं, ज़माना बताइए। आने वाले हैं यानी कि अभी तक आए नहीं हैं, तो ज़माना मुस्तकबिल हो जाएगा यानी कि फ्यूचर, आएंगे, आने वाले नहीं हैं, आने वाले हैं मतलब आए नहीं हैं मतलब आएंगे। इब्न मरियम क्या है, बीस का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा कुन्नियत। मैं आप लोगों को बोली थी ना, जिस लफ्ज़ में इब्न लगा हो, अबू लगा हो, उम लगा हो या फिर बिंत लगा हो, उस तरह के नाम को क्या कह देना है, कुन्नियत कह देना है, ठीक है। बीस का option number D is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, इक्कीस नंबर क्वेश्चन है कि दर्ज ज़ैल में से उर्फ़ बताइए, तो इक्कीस का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा पप्पू क्या है, ये एक उर्फ़ है। अगला क्वेश्चन, दर्ज ज़ैल में से ख़िताब आप लोगों को बताना है कि ख़िताब कौन है। आप लोग जानते हैं पद्म श्री एक ख़िताब है ना, ऑप्शन नंबर ए लगा दीजिए धीरे से। तेईस नंबर क्वेश्चन है कि बाबाए उर्दू क्या है, बाबाए उर्दू एक लक़ब है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, क्योंकि लक़ब उस तरह के नाम को कहते हैं जो आवाम की तरफ से दिया जाए, आपकी खूबी और कमाली के बदले जो नाम आवाम की तरफ से दिया जाए उस तरह के नाम को कहते हैं लक़ब, और आपकी खूबी और कमाली के बदले जो नाम सरकार की तरफ से दिया जाए उसको कहते हैं ख़िताब, ठीक है। और जो आपकी कोई सी रिश्तेदारी की बुनियाद पर जो नाम रखा जाता है उसको कहते हैं हम लोग कुन्नियत, और जो नाम शेर शायर हजरात अपने शेर और शायरी के लास्ट लाइन में यूज़ करते हैं उसको कहते हैं हम लोग तखल्लुस। ये चारों टॉपिक में आप लोगों को पढ़ाई थी। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है कि दर्ज ज़ैल में इसमें मारफा कौन है। इसमें मारफा ख़ास नाम को कहते हैं। देखिए डायरेक्ट दिख जा रहा है ऑप्शन नंबर सी महमूद, ये एक ख़ास नाम ले लिया गया है। उसने सबक पढ़ाया, इसमें इसमें ज़मीर कौन है, उसने हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए पच्चीस का। बच्चे ताजमहल देखने जाएंगे, इसमें नकरा बताइए, तो सही जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा बच्चे। बच्चे में सभी बच्चे हैं, कोई ख़ास नाम नहीं लिया गया है। दर्ज ज़ैल में इसमें नकरा कौन है, तो इसमें नकरा जो है ना वो है पहाड़। पहाड़ में सभी तरह के पहाड़ आ जाएंगे, पहाड़ की पूरी जाति आ जाएगी, यानी कि पहाड़ एक कॉमन नाम है जिससे पूरी जाति का बोध हो रहा है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट कि दर्ज ज़ैल में इसमें आला कौन है, सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी चाकू, ये एक इसमें आला है। उनतीस नंबर क्वेश्चन है कि ईदगाह क्या है, ईदगाह एक जगह का नाम है ना, इसमें ज़र्फ लगा दीजिए धीरे से।
तीस नंबर क्वेश्चन की दर्ज ज़ैल में से इसमें मुसग़्ग़र कौन है? इसमें मुसग़्ग़र जो है ना वो है बागीचा। Option number B is the correct answer. इकतीस नंबर क्वेश्चन है कि दरख्त क्या है? दरख्त इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। दरख्त इसमें जामिद है। Option number C is the correct answer, क्योंकि इसमें जामिद उस तरह के इस्म को कहते हैं जो ना तो किसी दूसरे इस्म से बना हो और ना ही उससे कोई दूसरा इस्म और फ़ेल बने। नशीब की ज़िद क्या होगी? तो नशीब का ज़िद यानी कि अपोजिट वर्ड होता है फ़राज़। Option number A. Thirty three का दर्ज ज़ैल में इसमें ज़र्फ़ कौन है? इसमें ज़र्फ़ दोपहर कहलाएगा, क्योंकि दोपहर एक वक्त का नाम है और वक्त या फिर जगह के नाम को ही क्या कहते हैं हम लोग, इसमें ज़र्फ़ कहते हैं। तो D is the correct answer. लिखना क्या है? लिखना एक इसमें मसदर है। लिखना क्या है? मसदर है, जो कि अपने आप में एक लफ्ज़ है, ये किसी दूसरे लफ्ज़ से नहीं बना हुआ है, लेकिन इससे ढेर सारे लफ्ज़ बन जाएंगे, जैसे कि लिखना से लिखने वाला, लिखने वाली, लिखावट, लिखता है, लिखती है, लिखेगी, वगैरह वगैरह। पढ़ने वाला क्या है? पढ़ने वाला ये एक इसमें मुश्तक है जो कि इसमें मसदर से बना है, ठीक है। थर्टी सिक्स है कि सलीमा पढ़ रही है, इसमें कौन सा फ़ेल है? सलीमा पढ़ रही है, इसमें फ़ेल हाल है, क्योंकि काम अभी हो रहा है, पढ़ने का काम हो रहा है। जागीरदार में लाहका बताइए। जागीरदार में डायरेक्ट दिख जा रहा है ना कि लाहका क्या है, लास्ट में कौन जुड़ा है? दार जुड़ा है, पहले जागीरदार, लास्ट में दार जुड़ गया है, तो option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, दर्ज ज़ैल में साबका बताइए। साबका जो होगा वो होगा गैर मामूली। मामूली के स्टार्टिंग में, शुरू में क्या जुड़ा है? गैर, तो ऑप्शन नंबर ए ही हो जाएगा सही जवाब। शहजादे जंग में मारे गए जुमला है, तो ये जो जुमला है ये एक खबरिया जुमला है, क्योंकि इससे खबर मिल रहा है कि शहजादे जंग में मारे गए। अनमोल में साबका बताइए। अनमोल में जो साबका है, जो शुरू में जुड़ा है वो अन ही ना जुड़ा है, तो ऑप्शन नंबर डी लगा दीजिए, अन डायरेक्ट दिख रहा है आंसर। फोर्टी वन नंबर क्वेश्चन की काश वो आता जुमला है। काश वो आता, ये एक जुमला जो है ना इंशाइया जुमला है जिसमें तमन्ना पाई जा रही है कि काश वो आता। इसको पढ़कर, इस जुमले को पढ़कर आप सच या झूठ नहीं बता सकते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। अगला सवाल है कि नमाज मस्जिद में है, नमाजी मस्जिद में है, नमाजी मस्जिद में है, इसमें में है, तो में जो है ना ये एक हर्फ है, यानी कि प्रीपोजिशन है। फोर्टी टू का ऑप्शन नंबर सी। अगला सवाल कि रिजवान पटना जाएगा, इसमें कौन सा फ़ेल है? तो रिजवान पटना जाएगा, इसमें जो फ़ेल है वो है फ़ेल मुस्तकबिल, क्योंकि अभी गया नहीं है, मुस्तकबिल में यानी कि भविष्य में जाएगा, तो ऑप्शन नंबर सी।
तुम इधर आओ, इसमें कौन सा फेल है? हुक्म दी जा रही है ना, ऑर्डर दी जा रही है कि तुम इधर आओ, तो ये एक फेल अम्र है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव की दौड़ क्या है बताइए। दौड़ क्या है? दौड़ एक मसदर लाजिम है, ऑप्शन नंबर सी। घोड़ा दौड़ा में कौन सा फेल है? इसमें जो फेल है ना वो फेल लाजिम है, ऑप्शन नंबर बी। फोर्टी सेवन है कि बनावट के लिहाज से इसम की कितनी किस्में हैं? बनावट के लिहाज से इसम की चार किस्में। फेल की कितनी किस्में होती हैं आप जानते हैं। फेल यानी कि वर्ब क्रिया की उर्दू लैंग्वेज में जो किस्में होती हैं वो बारह किस्में होती हैं। फोर्टी नाइन का दफ्तर का जमा क्या होगा? दफ्तर का जमा होता है दफातर। हद का जमा हुदूद होता है। देखिए ऑप्शन नंबर कौन से ऑप्शन में दिख रहा है, तो सी में दिख रहा है हुदूद। तो फाइनली हम लोग डेढ़ सौ क्वेश्चन कंप्लीट कर चुके हैं, सौ और पचासी है, डेढ़ सौ हो चुका है ना, और मात्र पचास क्वेश्चन बचा हुआ है। आप लोग जुड़े रहें और टोटल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट कीजिएगा, क्योंकि आज के इस वीडियो को पूरा देखते हैं, कंप्लीट देखते हैं और हर एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को कंप्लीट करते हैं तो आप लोगों का Urdu Grammar के में कभी दिक्कत नहीं होगा। इक्यावन नंबर क्वेश्चन है कि दर्ज ज़ैल में कौन मुअन्नस है, यानी कि स्त्रीलिंग लफ्ज़ है, तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए सुबह। सुबह जो है ना ये एक मुअन्नस लफ्ज़ है। नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्टी टू कि रंज का मुतरादिफ है। रंज का जो मुतरादिफ होगा वो होगा अलम, यानी कि एक जैसा अर्थ रखने वाला लफ्ज़ है। रंज बोलिए फिर अलम बोलिए, बात एक ही है। तिरपन नंबर क्वेश्चन है कि जुल्मत, जुल्मत का ज़िद क्या है? जुल्मत का ज़िद क्या है? तो तिरपन का जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी नूर। जुल्मत का अपोजिट वर्ड नूर। मुसर्रत का मानी क्या होता है? मुसर्रत का मतलब होता है खुशी, ऑप्शन नंबर सी। जमील का मानी क्या होता है? ये भी इम्पोर्टेंट सवाल है। सही जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा खूबसूरत। हवा क्या है? हवा एक मुअन्नस लफ्ज़ है, ऑप्शन नंबर बी। दर्ज ज़ैल में मुज़क्कर कौन सा है? दर्ज ज़ैल में जो मुज़क्कर है वह है शरबत, ये एक मुज़क्कर लफ्ज़ है। दर्ज ज़ैल में कौन सा लफ्ज़ में साबका है? साबका यानी कि जो स्टार्टिंग में जुड़े, फिफ्टी एट का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बरक्स, क्योंकि बर जो है ना स्टार्टिंग में जुड़ा है, तो यही ऑप्शन नंबर ए ही हो जाएगा सही जवाब। फिफ्टी नाइन आस्तीन चढ़ाना मुहावरे का मानी क्या है? सही जवाब लड़ने पर आमादा होना, ये सही जवाब है। साठ नंबर क्वेश्चन की उल्टी गंगा बहना का मानी है। उल्टी गंगा बहना का मतलब होता है रस्म और रिवाज के खिलाफ होना।
फटाफट आगे बढ़ते हैं और देखिए बीच में रिमाइंडर के तौर पर भी लगा दिया गया है कि अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया है तो फटाफट लाइक शेयर करें। लाइक तो बस एक ही बार किया जाता है, शेयर आप लोग बार बार करें, हज़ार बार करें, लाख बार करें, जितना ज़्यादा हो सके आप लोग शेयर करें। चैनल पर नए नए आए हुए हैं तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल इस तरह का दिखाई देगा, इसको ज़रूर ऑन कर लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो या फिर लाइव क्लास हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। इकसठ नंबर सवाल है कि यहाँ से जाओ, यहाँ से जाओ में जाओ कौन सा फेल है? हुक्म दी जा रही है ना, यानी कि फेल अम्र है। इकसठ का ऑप्शन नंबर बी। तुम आते हो इस जुमले में तुम कौन सा सीगा है? तुम आते हो, सबसे पहले तो तुम हाजिर है और उसके बाद से गायब है, तो बासठ का ऑप्शन नंबर बी सीगा वाहिद हाजिर। खुदा तुम्हारी उम्र दराज करे, यह कैसा जुमला है? ये एक दुआइया जुमला है क्योंकि इसमें दुआ दी जा रही है। खार का हम सौत लफ्ज़ क्या होगा? तो जी हाँ खार होगा। खार, इसको खार पढ़ा जाता है, इसको खार पढ़ा जाता है, दोनों में थोड़ा सा का अंतर है, लेकिन फिर भी प्रोनाउंसिएशन जो आवाज़ निकल रहा है बिल्कुल सेम है। अलिफ ममदूदा ज़ैल के किस लफ्ज़ में है बताइए। ऑप्शन ए में है शहाब, बी में है अहमद, सी में है आदम, डी में है बुशरा। तो देखिए अलिफ ममदूदा जिस अलिफ को खींच कर पढ़ा जाए तो आदम, इसको खींच कर पढ़ा जा रहा है ना, तो option number C is the correct answer. जिस्म की ज़िद यानी कि अपोजिट वर्ड आप लोगों को बताना है। जिस्म का प्लूरल यानी कि बहुवचन होता है अजसाम, लेकिन जिस्म की ज़िद यहाँ पर यानी कि अपोजिट वर्ड पूछा गया है, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी रूह। दर्ज ज़ैल में कौन सा लफ्ज़ मुज़क्कर है? तो इसका सही जवाब डी हो जाएगा ख़ानदान। ज़ैल में इसमें आला की निशानदही कीजिए, वो है खुरपी। औजार या फिर हथियार के नाम को ही तो कहते हैं इसमें आला। आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन। Urdu qawaid के कितने हिस्से हैं आप लोग जानते हैं, मैं आप लोग को बार बार बताई हूँ, हज़ार बार बताई हूँ कि Urdu qawaid के पांच हिस्से हैं। Option number C is the correct answer. और पांचों हिस्से का नाम क्या है? इल्म इल्म हिज्जा, इल्म सर्फ, इल्म नौ, इल्म बलागत और इल्म उरूज़। सत्तर नंबर क्वेश्चन कि बनावट के लिहाज से इस्म की कितनी किस्में हैं? सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए तीन किस्में हैं। दर्ज ज़ैल में लाहका की निशानदेही कीजिए, इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर ए ही में दिख जा रहा है, चरागाह। बहत्तर नंबर क्वेश्चन की तुम्हारी टोपी कहाँ है, यह किस तरह का जुमला है? सवाल पूछा जा रहा है ना, यानी कि एक सवालिया जुमला है। सफ़र का हम सौत लफ्ज़ क्या होगा? सफ़र और ये सफ़र दोनों का प्रोनाउंसिएशन यानी कि आवाज़ सेम है, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। जाहिद कल पटना जाएगा, यह ज़माना की कौन सी किस्म है? तो बेशक ये मुस्तकबिल है यानी कि फ्यूचर।
दर्ज ज़ैल में इसमें मारफा कौन है? ख़ास नाम बताइए, दिख रहा है पटना दिख रहा है डायरेक्ट, ये एक ख़ास नाम ले लिया गया है, स्पेशल नाम, तो option number C is the correct answer. दर्ज ज़ैल में इसमें मुसग़्ग़र कौन है? बागीचा, जिससे छोटापन ज़ाहिर हो रहा है। तखल्लुस की निशानदेही कीजिए, गालिब देखिए तखल्लुस दिख रहा है ना, धीरे से टिक कर दीजिए। दर्ज ज़ैल में कौन सा लफ्ज़ मुज़क्कर है? सही जवाब ऑप्शन नंबर डी, कलम एक मुज़क्कर है। ठीक है, ये मेरा कलम है, मुझे वापस करो। दर्ज ज़ैल में कौन सा लफ्ज़ मुअन्नस है? मुअन्नस यानी कि स्त्रीलिंग। सेवेंटी नाइन का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा तलवार। वक्त क्या है? वक्त जो है ना ये एक मुज़क्कर लफ्ज़ है। कदीम का मानी क्या होता है? कदीम का मतलब होता है, जैसा कि मैं आप लोगों को बताई हूँ, पुराना, और जदीद का मतलब नया। जुल्मत की ज़िद क्या होगी? जुल्मत की ज़िद यानी कि अपोजिट वर्ड रहम, जुल्मत का रहम, बयासी का ऑप्शन नंबर बी। हद का जमा तो हद का हुदूद, देखिए ऑप्शन नंबर डी में दिख रहा है। आगे बढ़ते हैं फटाफट। जाहिद सोया है, इस जुमले में सोया क्या है? सोया ये एक फ़ेल है, क्योंकि सोना एक काम है ना, काम को ही क्या कहते हैं? फ़ेल कहते हैं। ज़ेल में लाहका की निशानदही कीजिए। सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी डाक खाना, क्योंकि इसी में है लाहका खाना। इरफान सोया होगा कौन सा जुमला है? सोया होगा यानी कि शो पता नहीं है कि सोया है कि नहीं, सोया होगा, शक पाया जा रहा है, तो एटी सिक्स का ऑप्शन नंबर सी शकिया जुमला है। काश वो आता कौन सा जुमला है? तो ये एक इंशाइया जुमला है, क्योंकि इसमें तमन्ना है, सच या झूठ हम लोग नहीं कह सकते हैं। ज़ेल में कौन सा लक़ब है? लक़ब की निशानदेही आप लोगों को करनी है, तो ऑप्शन नंबर ए में क्या है? लक़ब है। ठीक है, बुलबुल हिंद एक ये लक़ब है। दर्ज ज़ैल में स्कूल क्या है? स्कूल एक इसमें ज़र्फ़ एटी नाइन का ऑप्शन नंबर बी। दर्ज ज़ैल में इसमें मुकब्बर कौन है? बड़ा किया हुआ लफ्ज़ को, मतलब जिस लफ्ज़ से बड़ापन ज़ाहिर हो उस तरह के लफ्ज़ को कहते हैं इसमें मुकब्बर। तो नब्बे का ऑप्शन नंबर बी। लोटा क्या है? इसमें मुकब्बर है। इक्यानवे नंबर सवाल है कि आसमान पर दिमाग होना जो है मुहावरे का मानी क्या है? आसमान पर दिमाग होना, इस मुहावरे का मतलब आप लोगों को बताना है। इक्यानवे का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा बहुत गुरूर होना। खबर की जमा क्या होगी, यानी कि प्लूरल बहुवचन। बानवे का ऑप्शन नंबर बी अखबार। आज़ाद की ज़िद क्या होगी? आज़ाद का, जी हाँ, ज़िद यानी कि अपोजिट वर्ड ग़ुलाम, आज़ाद का उल्टा ग़ुलाम। दर्ज ज़ैल में से साबका की निशानदही कीजिए। चौरानवे का ऑप्शन नंबर डी बाशऊर। ये क्या है? इसमें शऊर के आगे क्या लगा है? बा लगा है, बाशऊर। शायर की जमा यानी कि बहुवचन, शायर का शुअरा, ये तो बहुत आसान है। पंचानवे का option number B is the correct answer. पंचानवे क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है, एक सौ पंचानवे, ठीक है ना, एक सौ पंचानवे हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं और मात्र पाँच क्वेश्चन बचा हुआ है। फटाफट चलिए स्टार्ट करते हैं। आप मात्र पाँच क्वेश्चन है, अब ख़त्म ही होने वाला है, आप लोगों को बीच में छोड़कर भागना नहीं है, फटाफट आप लोग कंप्लीट कीजिए। दरख्त क्या है? आप लोग जानते हैं दरख्त जो है ना ये एक जामिद लफ्ज़ है।
दर्ज ज़ैल में झुकाव क्या है? संतानवे का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा मुश्तक, झुकाव मुश्तक है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। लिखने वाला क्या है? लिखने वाला जो है ना, ये भी एक मुश्तक है जो कि मसदर से मिलकर बना है। मुश्तक उसी तरह के लफ्ज़, उसी तरह के इस्म को कहते हैं जो मसदर से बना हो। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, दर्ज ज़ैल में कौन सा लफ्ज़ मुअन्नस है? तो निन्यानवे का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा दलील। दलील क्या है? मुअन्नस यानी कि स्त्रीलिंग लफ्ज़ है। दलील दी गई, दी गई, दिया गया नहीं, दी गई होता है। लास्ट क्वेश्चन सौ नंबर, घबराना क्या है? तो घबराना ये एक मसदर है। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा मसदर, जिसके लास्ट में ना लगा होना इस तरह का, ये ट्रिक है मसदर को पहचानने का। जैसे कि घबराना, हंसना, खेलना, दौड़ना, कूदना, लास्ट में क्या रहा है? ना ना ना, तो जिस लफ्ज़ के लास्ट में ना है ना, उस तरह के लफ्ज़ को क्या कहते हैं? मसदर कहते हैं। लेकिन ध्यान रहे, नाना के लास्ट में भी ना आता है, लेकिन ये मसदर नहीं होता है। ठीक है, मतलब जो वर्ब हो, वर्ब यानी कि क्रिया, उसके लास्ट में क्या आता है? ना आता है। जैसे घबराना, खेलना, दौड़ना, हंसना, कूदना, बैठना, लास्ट में क्या रहा है? ना। तो इस तरह के लफ्ज़ को क्या कहेंगे? मसदर कहेंगे। तो यहाँ पर फाइनली ये हो गया सौ और पहले का सौ, दो सौ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आज के इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट कर लिए, जो कि मस्ट vvi objective question था।
तो फाइनली यहाँ पर हो जाता है Urdu grammar का टॉप 200 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट, जो कि must VVI very very important है आप लोगों के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। टॉप 200 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है urdu qawaid यानी कि Urdu Grammar का। सोचिए अगर आप लोगों ने इन सभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर कमांड कर लिया है तो समझिए कि अब आप लोगों को Urdu grammar यानी कि urdu qawaid में एक परसेंट भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। urdu qawaid से एक भी क्वेश्चन आप लोगों का छूटेगा नहीं, क्योंकि हर एक टॉपिक से मैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट करा दी हूँ। ये टॉप 200 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन था, हर एक टॉपिक से कराई थी, ठीक है ना। और जिस जिस टॉपिक से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं उस टॉपिक से मैं ज़्यादातर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी कराई थी, यानी कि टॉप 200, ये टॉप 200 क्वेश्चन था ना, इसमें जो क्वेश्चन, जो टॉपिक से ज़्यादा क्वेश्चन देखने को मिल रहा था, समझिए कि वो टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उससे ज़्यादा क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में देखने को मिलते हैं, ठीक है ना। तो चलिए, I hope आप लोगों को हर एक क्वेश्चन का आंसर समझ में आया होगा। जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई होंगी समझ में आया। अगर समझ में आया है और वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर तो बनता है, फटाफट वीडियो को लाइक करें और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दें ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। अपने छोटे बड़े भाई बहन दोस्त रिश्तेदार जितने भी आप लोगों के रिश्तेदार हैं चाहो तो आप शेयर कर दें, ठीक है। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर ऑन कर लीजिएगा ताकि जब भी, भी वीडियो अपलोड हो या फिर लाइव क्लास हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।